लोगडान में फसे लोगों को अपने अपने घर लाने की कवायब तेज हो गई है केंदर सरकार्णी दूसरे राज्जों से लोगों को निकालने की अजाज़त दे दी है हालांक की इसके लिए कुछ दिशाने देश भी जारी किये गए जिसका पालन करती हुए ट्रांसपोर्ट की व्यवस्था करनी होगी जो लोग फसे हैं वो खुद से ही गढ़ नहीं जा सकते इसके लिए राज्जों और केंदर शाषत प्रदेशों की और से बसों का इंतजार करना होगा बसे कब तक चलेगी इस बारे में अभी तक कोई विजानकारी नहीं दी गई है राज्य सरकारी सारी व्यवस्था करने के बाद ही लोगों को लाने ले जाने की प्रक्रिया शुरू करेगी ट्रेनी नहीं चलाई जाएंगी घर जाने के इच्छुक लोगों को रेजिस्ट्रेशन कराना होगा उसके बाद उनकी मेडिकल स्क्रीनिंग होगी अगर उनमें कोई-19 के लक्षन नहीं मिले तब ही जाने दिया जाएगा वसों के भीतर सोशल डिस्टेंसिंग फोलो करना अनिवार्य होगा अपनी गंद्वे तक पहांश्टे पर फिर आपकी जाट होगी राजों में होंगे नॉडल ओफिसर राजसरकारी दूसर राजों में फसे लोगों को लाने ले जाने के लिए नॉडल अधिकारी निउप्त करेगी ये पूरी विवस्था को मॉनिटर करेंगे रेजिस्ट्रेशन के बाद ही मिलेंगी बस घर जाने को इच्छक लोगों को पहले राजसरकार के पास रिजिस्ट्रेशन कराना होगा इसके लिए समबंदित राजसरकारे ओनलाइन या फोन पर जल्द विवस्था करेगी बस में बैटने से पहले हर एक व्यक्ति की मैडिकल स्क्रीनिंग होगी अगर जाट में स्वस्थ पाए गए तो ही आपको बस में बैटने की अनुमती दी जाएगी बसों में भी सोचल डिस्टेंसिंग का पालन होगा बिना मास बैटने नहीं दिया जाएगा अपने राज्ये पहुँचने पर फिर जाट एक बार आपकी बस अपने राज्ये में पहुच गई तो वहाँ पर मेडिकल जाच होगी लक्षन नहीं मिले तो आपको घर जाने दिया जाएगा अगर जाच में कोविड-19 के लक्षन मिलते हैं तो आपको नजदी की COVID-19 अस्पताल या फिर स्वास्ते के इंदर भेजा जाएगा वहाँ आपको आइसोलेशन में रखा जाएगा और समय समय पर जाच होगी सबको डाउनलोड करनी होगी ये एप अपने घर जाने के इच्छा खर गक्ति को मुबाइल में आरोगे से तू एप डाउनलोड करना होगा ताकि ज़रूत पढ़ने पर कॉंटेक्ट ट्रैसिंग की जा सके अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई तो इस लाई को शेय करें साथ ही अपने व्यूज हमें कमेंट करके जरूर बताएं सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेट स्टोरी इंट्रस्टिंग न्यूज के लिए